दोस्तों, मैं तुम लोगों एक सलाह देने चाहूंगा कि जिन्दगी में कभी भी गवंड मत करना हूँ बढ़िया चीज नहीं है मैंने किया था दो साल पहले मैंने अपनी जॉब छोड़ दी मैंने बला, फॉक आफ ऐसे लैटॉप सरका दिया बॉस के सामने मैंने बुझे नहीं करनी तुम्हारी गुलाब तो बॉस नहीं बला, लैटॉप तुम्हारा ही है तो बला, आरी शोर तुम जॉब छोड़ना चाहते हो मैंने बला, हाँ, पूरे ओफिर अप्रेजल मिल गया और मैं वही का वही तो बॉल रहे की तुमको नहीं निकाल रहे हैं, यही तुम्हारा प्रेजल एक to, तुम रूडब बहुत हो तुम अपणी जूनियर स्यसी डंग से बात नहीं करते हैं मैंने बला ऐसा तो है, नहीं जूने समेशा बोलते हैं, Hello Ravi Sir, Good morning Ravi Sir. मैं लो, Ravi Sir क्या होता है? We are friends, we are colleagues. हम साथ में काम करते हैं. Call me Sir only. तो बहुत ने मोला, भग. भग आफ. उसके बाद मैं भेरूजगार हो गया. फिर मैं अपना passion फॉलो करने लग गया. मैं stand-up कर रहा था. शोज चल रहे थे, लाई बढ़िया चल रहे थे, इंडिया घूम रहा. फिर pandemic आ गया. अब मैं वापस उसी company में job कर रहा हूँ. और मैं खुश भी हूँ. क्योंकि passion और भूखमरी दोनों अलग चीज़ी थे. यह मुझे clear होगे. और यहाद है, जब first wave आई थी, हम सब की अहालत खराफ हो गए थे. मैं दिल्ली में रहता हूँ. और वहाँ पर cases बहुत आज थे. लोग hospital में जा रहे हैं, उनको bed नहीं मिल रहे हैं. शंजान घाट पर लाइने लगी हूँ. लोग मर रहे हैं. मेरी फट गी है, मैंने बोला, यूपी चलते हैं, गाउन चलते हैं, वहाँ cases कम है. और मैं यूपी चला गया. और वहाँ जाके पता चला कि वहाँ कोरोना है ही नहीं. क्योंकि वहाँ लोग मान ही नहीं रहे कि ऐसी कोई cheese market में आई हूँगी. मेरे गाउं में कोरोना माता का मेला लगा हुआ है. वहाँ कोई मास नहीं लगा रहा है. वहाँ तुम मास लगा लोग तुमको guilt film में कुछ गलब तो नहीं कर रहा है. और जिसको COVID है हो तो लगा है ही लगाब तो हो भेंचो आप क्यों लगाना है? मैं मास लगा के घुम रहा था, एक मन दा बोला जादा show off मत करो. मैं दुकान पर चला गया, मैंने बहुत है, मास दे तो. उसने बहुत है, क्रिश्फोर तो अभी आई ही नहीं. आभी कहां से मास दे ते? एक आदमी मास लगाए वे दिखाए थिया, मैं उसके पास चला गया है, बहुत है, थंकी सोगाच यार, आप काफी जिम्मदारी वाला काम कर रहा है, उसने गन निकाल दी, बहुत है, पैसा निकालो, वहां मास सिर्फ ढकायत लगा रहा है, वहां डॉक्टर्स भूखों मर यार, कोई जाही नहीं रावन के बास, मेरे पड़ोस में लड़का, फॉरें पढ़ाई करने के था, यूके डॉक्टरी की, और वही सेटल होने वाला था, फिर उसमें सवदेश मूवी देख लिए, तो बंधा ने जो कभी छोट नहीं सकता, मैं गाउं जाओंगा, वहां अ सेवा करनी है, तो डॉक्तर आदमी राद में तांतरिक का काम करता है, वो लोगों का कोरोना उतार रहा है, वो नीबू बडाल के देरा परासिटो मॉल, की चूसो मैं जो ठीक हो जाओ यार, तुम बसे, वो डोलो की भभूत बना के दरहे लोगों को, किसको जीप पे मन लेन वहाँ अलग महौल है, मैं अपनी तरफ से एफट मार रहा हूँ, मैं दुकानों पिजगे वन हेंट डिस्टेंस पर खड़ा हो जा रहा हूँ, लोग पीछे धक्का दे रहा हूँ, कि काहे टाइं पास कर रहा है, जगे तुकाली है, वहाँ बेचारे वैक्सीन वाले अभी भी गूम रहे हैं, कि पोलियों कि ते लगवालो यार, कुछ लोग पढ़े लिखे हैं, जैसे एक अंकल मास लगाँ कि घूम रहे थे, नाक पे, मुह खुला हुआ था उनका, मैंने बहला चाचा ये क्या बख्चो दी, तो बहला बेटा देखु ऐसा है, कि 12 तक हमने साइंस पढ़ी हुए है, और उसमें हमें बताया गे थे, कि मुह से हम कारमटविक साइड निकालते हैं, और जहां से ऑक्सीजन लेते हैं, वो छेट तो बंद है, तो बाग जो यहां से, तो महाँ चला गया, मैं बहस नहीं करता है, मैंने घर पे बोला, मम्मी को बोला, कि मम्मी ऐस कि दिल्ली से आ रहा हूँ, दस देन को ले गोरेंटीन हूँ, क्योंकि केसे बहुत जाद है वहाँ पे, थोड़ा समभाल के रहना है, हम दो को डिस्टेंस बनाना है, खाना और आप ऐसे नीचे सरका के देना, मम्मी बोली ठीक है, पांच मिनट के अदर मम्मी चाय लगे मेर भी छादी भी रखती, कि यो बिटा कुछ नहीं बता, पापा समोसा ले खणी में खाओ न, बिटा खाओ न, मैंने बले समोसा इतनी जल्दी के से बना दिया, वोले बनाए का हो तो दुकान से ले क्या आ रहा है, भीड लगी थी, धक्का मुक्की से होके आ रहा है, पहीं रहना अच्छा लगने लगा है, ठीक है, पर कोविट के जैसे हमको क्या करें, माबाप बोले कि बेटा आ जाओ, जब कुछ उखाण ना था, तब तो उखाण नहीं पाए, अब लॉक्डॉन में क्या ही उखाण लोगी, तो उनकी बातों में सच्चा ही लगी मुझे, जिन कंसेप्ट तुम्हें क्लियर होते हैं, तुम्हें उनके बारे में और उन्हें तुम्हारे बारे में कुछ चीज़ें पता चलने लगते हैं, कि इतने भी बढ़िया लोग नहीं है, मां बता रहाओ, पहले मैं बहुत इज़त करता था हुमें पिता जी की, फिर एक दिन मम्म इने बुला जाओ पापा को खाना डाल के चले आओ ये हाला था इनकी बहुत इज़त करता था मैं उनकी वो हमेशा मुझे बुलते कि मुंबाई गया था मैं पांच रुपए का नोट देखे और लाखों की प्रॉपर्टी खड़ी करते मैं बहुँआ पीछे मम्मी चिला रही है और जो मेरे बाप से करजा लिया था तुम ने वो तो अभी तक नहीं मिले यहाला था इनकी दो बार के बाद इनको चाय नहीं दे रही है यार मम्मी पापा चाय भी ऐसे ही मांगते कि दूद तो नहीं होगा ना घर पे चलो ठीक है मैं न्यूज देख लेता हूँ और यह न्यूज देख रहे है यह दिन दिन भर न्यूज देख रहे है न्यूज वाले उतनी न्यूज नहीं बना पा रहे है जितने न्यूज देख रहे है यह सेम न्यूज अलग अलग चैनल पे देख रहे है कि चाइना में भढ़ गिया, मैं भढ़ गवाम चाइना में. औरे हर बार चौक जा रहा हुआ. पापा इतना निवस राख लेख लिया, उनको लगता है इंडिया ने कर लिया है चाइना पे कफजा. एक दिन मुस्से बोलना था हम इनको अपने देश में मोमोस के बेशने दी रहे हैं यह मैंने बोला पापा यह नौर्थ हीस के लोग है बोला जो भी है अपने देश जाए ना आप तो पढ़े लिखे होना है कैसी बाती कर रहा है और एक तो यह नुज देखना बंद करो यह फालतु की जिनो कोई इंडिया ने चाइने पर गबजा नहीं किया हुआ है बोला जब टीवी पर एंकर इतना चिला रहा तो जूट थोड़ी बोल रहा होगा मैंने बोला एक तो अर्टा को देखना बंद करो यह गांजा खा के निउस करता है यह फूप भी नहीं रहा यह प्रोपर पकॉडियां तली जा रही और उसको खा के चला जा रहा निउस करने और वहा पर भी उसको कम पढ़ जा रहा तो वही चिलाने लग रहा है मुझे ड्रक्स दो देखो देखो ये मेरा पस्पेक्टिव था पापा को लेगे अब पापा भी मुझे देखी रहे ना उनको भी लग रहा कि इस नल्ले को प्रॉपर्टी देने वाला था मैं तो बिकार है यार बारा के बाद पहाडा नहीं आता इसको अभी बाएं हाथ से लिखता है पंदरा साल से कब है इसको कल दही के साथ मोमोज पेल गता में उनी समझता दिन भर पड़ा रहता है नाभी में सिरुई निकालता रहता है इसमें चौकने वाली कोई बात नहीं है सबकी नाभी सिरुई निकलता है बस मेरा स्टार्ट अप का प्लैन था मैं उसका तकिया बनाँ हूँ मैं कपास की खेती करूँगा और शार टेंग में चला जाओंगा मैं कि जीरो परसेंट इंवेस्मेंट हंडेट परसेंट इक्विटी इतने दिनों बट ने को ऐसी बात नहीं कि मैंने इज़त कमाई नहीं बस इन लोगों ने देखी नहीं जैसे कहा है मैं मैं स्टैंड़ कोमेडियन प्रोफेशनल ऐसे नहीं जो भी आये मुझे काम मिल रहा है कल मैं गया था कीटी पार्टी परफॉर्म करने बारास अरुपा उन्होंने ऐसे जखर किते हैं पर ऐसा नहीं कि मैंने लाइफ में कुछ जैसे मैं मुल्टी नेशनल कमपनी के लिए भी शोज करता हूं कॉर्परेट शोज भी करता हूं पिछले महीं ने एक बहुत बड़ा शो गया था मैंने और वोग नोग ने मेरे अभी भी दे रहें किया इंडिया में यह तो बेहन हो गया था या फिर उन्होंने मुझे अंदर ले जाके एक पैनल में बिठा दिया जहां उनकी कंपनी के लोग थे और वहां उनकी प्रजेंटेशन चल रही वो मुझे दिखा रहे है कि देखे मिस्टर राज़ादा हमने अभी तेरा ट्रिलियन का कारोबार जाकारता में किया है मैरा थेरा हजार रुपय फसा हुआ है फिर थोड़ी देर में मेरे बारे में मुझे प्रजेंटेशन देने लग गए कि आपका नाम रवी गुपता है और आपका जन्वारानसी में हुआ है आप देख एक दाइम पर मुझे लगा है मैं मरवर गया हूँ क्या कि मेरी जीउनी क्यों बता रहा है आप बड़े ही अस्मोग सभाव के हैं तभी तो स्टाइट लुग कर रहा हूँ या और वो सब चीज़े थे कि मेरी आँखों से से ऐसे आंसों निकलने ही लग गए कि काश मम्मी पपा यहां होते तो उनको लगता हूँ कर लॉंडा कितनी तरक्की कर गया पर मम्मी पापा ने मुझे ऐसे ही देखा है कि मेरे को कुट्दा दोडा रहा है मेरा पयर टटी पे पढ़ गया है मम्मी वही छट से ही चिला रहा है मैं अंदर मैं चपल फेक के मारूंगे जो बाहर से नहा क्या हूँ बाहर से कैसे नहा क्या हूँ यार मैं मम्मी को इन सब चीज़ों से कोई मतलम नहीं मम्मी मेरी चलती हुई जूम कॉल पर स्क्रीन साफ करने लग जा रहे मैं उनकी सफाई के बीच में आ गया था इसको भी रगण ही देते है मैंने मम्मी से बोला कि मम्मी मैं कुछ भी खा रहा हूँ ना मेरे को smell आ रहा है ना टेस्ट आ रहा है टेस्ट का पता ही नहीं चलता मैं कुछ भी खा रहा हूँ तो मम्मी बोल रही है, मैं पागलों के तरह किचन में काम कर रही है इन नवाप जादे को टेस्ट नहीं आ रहा है जा के अपने बाप से बोल तो रेस्टोरांट खोल दे तुम्हारे लिए मैंने बोला है, इगो पे लेने वाली बात नहीं है ठीक है, अगो शुरू संजा रहा हूँ कि कोरोना एक बीमारी आई जिसमें आप कुछ भी खाओगी, कुछ भी पियोगी, ना इसमेल आएगा, ना टेस्ट आएगा मैं बोली, यह इसा है क्या, कुछ पता ही नहीं चल रहा है, मैंने बोला है, इससे बढ़िया क्या है धेर सारा करेले का जूस पीलो, जब पता ही नहीं चल रहा है, तो पीलो धेर सारा करेले का जूस, रहल्दी हो जाओ, इसे कहते हैं आपदा में आउसर देखुँ, हम घर पे अजीबुगरीब चीजे करा हैं जो हमने जीवन में कभी नहीं की क्योंकि हम कुछ कर नहीं साकते, हम फसे हुए हम घर पे पीज़ा बना रहे और पीज़ा इतना घटी है की कुथ्टा भी नहीं खायेगा क्योंकि इसमें परसों के परवल के टॉपिंस डाल रखे हैं इन्होंने हम बस इसलिए खुश है कि बाहर से करीते तुछेसों का पड़ता हम घरवाले बैठके लूडू खेल रहा मैंने मम्मी की गोटी काट दी मम्मी न मेरे को थपड़ मार दिया पड़क साथ खेलने की तमीज नहीं तुम्हें पापा बोले मिल गया परशाद बाहर पुलिस वाले बीठर अंदर घर वाले कहा ही चले जाओ गयार तो मैं घर पे अठारवी बार अपनी दीदी की शादी की कैसट देख रहा हूँ और जैसे ही विदाई आ रहे हैं मम्ही रोने लग रहे हैं यह हमारी ललकी चाण की चाण की हम गए तुम्हारी ललकी छोड के नहीं कई यह बगल बैटके कडाही चाट रही है यह अपने पती को पीठ की आई फाई आर कर रहा है सांसुराल वालो ने वापस ने लेके जा रही है जोगा थोड़ी एक ट्रैजिटी थी मेरे घर पे जैसे मेरी भेहन की जब शादी होने वाली थी तो उसका हाथ ऐसे दिखाए गया था पंड़ी जी को तो पंड़ी जी ने बोला कि अरे ये तो मंगलिक है जिससे इसकी शादी होगी उमर जाएगा तो दीदी थोड़ी खुश हुई थी पर मम्मी को दामाद जिन्दा चाहिए था तो मम्मी बलज को सल्यूशन बताओ उन्हों सल्यूशन बताओ कि इसकी शादी पेड़ से करवाद होगे ना मज़ा ही आजाएगा सब सही हो जाएगा अब देखो मुझे एक चीज़ समझ में आ रहे थे कि ये गलत है मैं छोटा था बड़ मुझे समझ में आ रहे है कि ये गलत है अंद विश्वास है ऐसा कुछ चीज़ नहीं हो उसकी शादी पेड़ से करवा दे लो मेरे सामने मेरी बहन की शादी पेड़ से करवा वो पेड़ के साथ फेरे ले रहे है और मुझे नहीं कर पाया अगले दिन आंधिया ही पेड़ ही खड़ गया मुझे लगा सच में तो नहीं चुना है लिए अरे बढ़ाओ यार इसको हम घर वाले बैटके लूड़ो खेल रहा है मैंने मम्मी की गोटी काट दी मम्मी ने मेरे को थपड़ मार दिया बढ़ों के साथ खेलने की तमीज नहीं तुम्हें पापा बोले मिल गया परशाद